गुद्ध मॉर्णिंग स्टूडेंट्स नव खार्थी परिवार में आपका स्वागत है। आज का टॉपिक है हमारा जो मैं सिक्षन की विशेष्टाओं के बारे में अध्यान कर रही थी। जिसमें है हमारा टॉपिक पाध्टे क्रम वेद पाध्टे चरिया के अनुसार हमारे सिक्षन में कौन-कौन विशेष्टाए होती है। मैंने पहले वाले वीडियो में पूरा अत्ता अगर बच्चों आप देखें तो पाठ्टिय चरिया और पाठ्टे क्रम यानि की करीकुलम और सिलेवस इन दोनों का मैंने गहनता से और विस्कार से आपको अध्धन बताया है तो अगर आप और ज्यादा इसके बारे में जानन चाते हैं तो आप मेरी लास्ट वीडियो को जो मैंने पहले वीडियो अफ्लोड की थी उसे आप आसानी से देख सकते हैं उसमें आपका ये कंसक्त क्लियर होगा कि पाठ्टिय चरिया क्या है और पाठ्टिय क्रम क्या है आज मैं आपको सिक्षन में कभी इसकी विश्यस्ता पाई जाती है तो सिक्षन के विश्यस्ताओं के बारे में हम अध्यान कर रहे हैं पाठ्टिय और पाठ्टय चरिया तो प्रिथम जाना हम देखेंगे फर्स है इसमें सिक्षार्टी वे सिक्षन सामगरी के मध्यै नियोजित परस पर क्रिया हम मानते हैं कि मैंने पहले सर्वोपरी थे लेकिन आज की जो सिक्षा है हमारी उसके अंदर सिक्षक, सिक्षार्थी और हमारा जो सुलेवस है बाठ्टिक्रम जो है हमारा वो महत्तुन है यानि कि आज की जो हमारी सिक्षक अध्दी है उसे हम त्री थूबिय मांते हैं त्री थूबिय हमारी है तो इस तरीके से यह हमारी त्रीजु हुए है तो इसमें वही चीज बताई गही है कि सिक्षार्थी वह सिक्षन सामगरी क्योंकि जब पात्यक्रम सिक्षक नियोजित करते हैं तो वह किसको ज्यान में करते हैं चात्र को यानिकि सिक्षार्थी को देखते हुए वह अपना पार्टिक्रम तैयार करते हैं अब उसके अंदर जो पार्टिक्रम उन्होंने लागू किया है उसके अंदर उन्हें किन-किन सामगरी को उप्योब करना है यह भी क्योंकि जब तक जिस चीज के बारे में हम ज्ञान दे रहे हैं उसके लिए अगर हमारे पास प्रयाम था सामग्री आपक था यहावी होता है यह की हमिए जो स्केज्ध चाहिए था यह वारे पूरी die की प्रियारी किस तरीके से हमारे सिक्षन सामगरी का महत्पून योगदान होता है तो इसलिए ये हमारे पार्थी चर्या और हमारे पार्थी क्रम की महत्पून ये विशेस्ता होती है सिक्षन में कि जब शिक्षक अपने सिक्षार्थी को देखते हुए अपने उद्देश्य को निधारिक करते हैं तो उनके लिए जो उनकी सामगरी होती हैं उनके अंदर परस पर संबन होना चाहिए यानि कि जो हमारा विश्यवस्तू है उसी के आधार पर हमें अपनी सामगरियों का चैय करना चाहिए इन दोनों में सामगयूगा चाहिए निकिस्ट के अनकोर्ण जो देश्य है हमारा जैसा हमारा विश्यवस्तिय वैसा ही हमें हमारे सामगयूगा चैयन करना चाहिए अब सेखेल आती है हमारी संसादन मिल्यांतन प्रिजिया जो हम सामगरी करते हैं सिक्षन सामगरी के बाद में आता हमारे संसादन यानि कि हमारे उपकरन कि उसके लिए हमें किं-किं उपकरोनों का प्रयोग करना है यह उपकरन क्या करते हैं हम जहां यहां हमारी सामगरी का च यह हमाई सुक्ष्ण सामगरी है और संसाधन है आज की पर को पर चाहिए कहते हैं नहीं हैं लें साइंस के स्टूडेंट है तो हमारे लैप के अंदर उसके लिए प्रयाप संसाधन होने चाहिए जिस जिस टॉपिक में बच्चा करना चाहरा है जिस टॉपिक का वो ऑग्जान देना चाहरा है उससे सम्बादिक उनके सभी संसाधन महविध्याले में उपस्तित होने चाहिए अगर यह संसाधर हमारे उखलब नहीं होते हैं तो हमने देखा है कि यह र Luna Roo कन नहीं हो जाता है उस करने के बार में हम उसके लिए सामगरी का चेयन करते हैं सामगरी के बार में हमने देखा है हम जिस मैटार से उने पढ़ाएंगे जिस विदी से हम पढ़ाएंगे हम विदी और संसाधनों का प्रयोग करेंगे और जब इन सब का हम प्रयोग कर चुके होते हैं उसके बार में हम मिल्यांतर के प्रक्रिया में भी हमारे यह सब चीजे बहुत मैंकुम होती हैं पाट्टी चडिया के लिए कि पाट्टी चडिया आज सिक्षक का हतियार होते हैं सिक्षक इनके बिना अपना जो तरीकां का पढ़ाने का क्योंकि आज सिक्षा है और सिक्षा प्रक्रिया को नियोजित करते हैं अगर पोल रूप से हमारे सही सही मैथर्ड सही संसाधल और सही सामगरी का अगर हमारा प्रयोग होता है सिक्षन की प्रिक्रिया में तो डाफिनेटली हम इस चीज को मानते हैं कि हमारा मुल्यांगन प्रिक्रिया में प्रभावी होती है और मुल्यांगन की प्रिक्रिया ये सारी प्रिक्रिया ये हमारे प्रभावी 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 नहीं होते हैं हमें जो भी प्रभावी प्रभावी होती हैं हम इनके बिना नहीं कर सकते प्राप्ति यानि कि हम ने जो हमारे जीवन में जादा से जादा जिन उग्डेश की प्राप्ति की करने की सोची है चाहँ को कई उच्फैन ऊसके प्राप्ति के सकते हैं इसके वाघना वनियुक्त हो इसके प्रेयों होगते हैं हमारे भीच में उस प्रक्रिया से गुजरते हैं और उस लक्ष को प्राक्ष करने के लिए उस उचोटे बड़े उद्धेश्यों के क्या होता है सुफशार्थी को ज्यांत्रक्रदान करना सुफचन देना तो यह प्रिक्रिया का एक हिस्सा होती है कि लिए लिट भाव क्यों थे इंदो नीकि बड़ा प्रिश इस तरीके से जो लेकरिके है किस तरीके से हमें वह लक्ष टापत हमारा कर वाता है तो यह हमारी जिह कैसे पढ़ना है किस तरीके से अधाला किया चिछब्स अक्या मैं अधाल एक जो कर देश मारे distill एक बड़ा देश हैं तो उसी बारे में हमारी पाट्थे चरिया कार्थिक्रम हमें बताती है फिर आता है हुमारा अनुदेशन प्रक्रिया में मैंने बताया था कि अनुदेशन प्रक्रिया में सिक्षाथ सबसे पहला कि अनूदेशन पर चलते हैं यह कहता है कि जो कहते हैं उसके अंदर सब में हेट्वन होती है तो वही सिक्षक क्रवाते हैं तो यह जो पाठ्थे क्रम बाट्थे चलिया है जिस तरीके से से, कि-ßंअ, हमारे लिए, हमारे प्रक्रिया में एहन होते हैं उसी तरीके से, हमारे पठ्ठी क्रम और पठ्ट्य चramble आभी हमारी अनुदिशन प्रक्रिया में हमारे एहनил का निभाते हैं, यह हम करने注 मों और आज के आच चरह świด sans अध्यान से ध्यान देंगे, क्योंकि बहुत प्रेश्ट हमारे इसमें से पूछे जाते हैं, तो इन चीजों का हमें अच्छे से ध्यान रखना है, कि सिक्षन की जो भुषेस्ता है, उसके अंदर पाठी क्रम और पाठी चरिया की क्या धूमिका है, किस तरीके से, फिर आता है हमारे सिक्षन की मानक इस्थपित करना है, मानक मानते हैं कि हम किस आधार पर एक मानक तयार करते हैं, प्रणूप तयार करते हैं, कि हम क्या उद्देश्य लेकर उस सिक्षन क्रत्रिया को कर रहे हैं, कि हमें जो कारिये हम कर रहे हैं, उस कारिये से हमें किस चीज की उद्द इस्षय होते हैं इनके गोरा हम हमारे एक लक्ष की प्राप्ती करते हैं तो आरुकह चोह करना आखिर वो सिक्षन हम किस दिशा में और किस लिए बात करते हैं यह हमारे आज की ताम पर द्रस्ट्री कौन होता है क्योंकि यह जब तक हमें किसी चीज की जबरत नहीं होती है यहानि की आवशक्ता अविषकार की जणिनी होती है यानि कि हमें जब तक हमारे जिस चीज की आवशक्ता नहीं होती है यह मनुश्य की प्रेवर्टी होती है कि जब तक उसकी आउशक्ता पारी उसकी आउशक्ता नहीं बनेगी वह अपना कार्गे नहीं करेंगे तो इसलिए यह सिक्षन का एक मानत स्कापित करते हैं कि आपी हम जो जिस चीज का हम ज्यान ले रहे हैं वह ज्यान हम क्यों ले रहे हैं फिर आता है हमारा हमारी अनुदेशन प्रेक्डिया मैंने बताया फिर हमारी सामाजिक परिवर्तन के कारण बच्चों हमने देखा है सबसे महत्कून है यह पॉइंट कि आज की जो सिक्षा है हमारी यह आंगा है कि जो हमारी सिक्षा का विकास हुआ है वो किस कारण हुआ ह करिए हमारे सामाजिक परिवर्वर्वतन के कारण यह जा हम मानते हैं कि जो सिख्षार्थी हम जिसकी हम सिख्षा ले रहे हैं ओस समाज में यह इस कॉल परिवर्वर्वन होंगे और समाज रहने वाला समाज करेंगे है तो इसे न होग DRण उसकी आशक्ता बन dużo हैं हमारी सिंटे हुए है व परिवर्ता क्यों हुँ है अम्हानी कर देखा है कि हमस्ब समारा समाज हमारे पुरदेश एक बहुत बड़ी विमारी से जूज रहे हैं हम जो महता मारी है हमारी कोरोना आज क मेरे हमें किया सिखा रेहा है हमें Osas फारी जो समाज़ने करी वरतान क्या माना है मैं online पढ़ना यह समाज हमारा मतला आज हम्हारी आउशक्ता बन गई अगर जो हमें अगर उल्लाइन पढ़ाना नहीं आरा रहा है तो वह हमारे सीखना पढ़ा है बच्चों नहीं बढ़ना आरहा है उन्हें पढ़ाना हम सिखा रहें तो यह क्या है क्लेंकि समाज का डेश के हैम इसु por समाज को प्र Sindus करेगा वो व्यक्ति को भी करेड़ा हूं कि इसलिए हमारे ज embray उसक्षा कि उसके समाज करें ऑनेको व्यापत आपकोा लेकिन क्यों किए क्योंकि वो समाज ने करीवर्टन चाहते थे हमारे समाज 25 मजशा समाज बने और समाज में जो ब्याक्त बुराइया है उन्हें दूर अधर है अन्हें करीवर्टन होता है हमने देखा है तके आया पर हमारा अठीफ स्थे चाहिए होता है है यह हमारे समाज है तो इसे लिए किया समाज समाज का में परिवर्टन होता है यहां हो रही हैं वही परिवर्टन हम हमारे आफ्टी करम in चाहते हैं तो सिक्षन की प्रत्रिया होती है वह प्रति क्रम की विकास गतिशील्ड क्रिया है मैंने निभ्यक्रम पढ़िक अब परभाई ऊप्र डिर्फट there बच्छों अगर आप देखना चाहने तो एक एक वीडियो में आपको इसका वढ़नम मिलैगा विकास एगला विकस हमिन अभी परिवर्दन चाहते हैं उसे निरंतर उस विकास को आगे बढ़ाते रहना चाहते हैं किस तरीके से हम इसे बढ़ाते हैं क्लिशेत्म पात्य चरिया ये भी हमारा इस्सा होता है बच्चों ये हमारी या अधिक इस कही करिया करके चुछ को भी जेशा होती है करके हम सिखाते हैं यानि कि प्रैक्टिकल सिखाते हैं बच्चों को कि किस तरह से इसके अंतरकर हम जो इनके विध्यार्टी के जीवन में जो कोशल होते हैं वो हम सिखाते हैं या हम कहें कि जो हम यहां पर विध्यार्ण में पढ़ाते हैं उसे हम बच्चों को करके सिखाते ह क्रिया करके सिखाते हैं फिर आता है हमारे स्वयतंत्र अख्रांट का लिए कि कि चाहिए से सिक्षघ को पढ़ाने के बाद में इसको कढod rutin के लिए स्वयतंत्र है यह हमारे सिक्षम क्यों कि प्रेक्रिया है जहां चिंदान इसल्पर हमें श्मयते हैं चाहते हैं जिवन का कोशल सिखाना है यह हमने जो हमारी बुन्यादी बेसिक सिक्षा है यह वहां से हमारा शुरू हुआ कि किस तरह से बच्चे उसे अपने जिवों को पारजन का साधन बनाते हैं अपना जीवन के Noumati की के प्रियोग करते हैं अपना जीवन यापन करries वह ठीजान जया हैं कि विद्यां को जयां कि कि व Keeping लिए अशुआ हीं Manufacture सो को सब्भे के सांसा हमें जीना भी आना चाहिए कि हमें किस तरहे से जीने के लिए हमारी आवशक्ताइं हैं क्योंकि जीवन जब तक पूरा नखी marksak कोन अधार एक जीवन का आधार है क्योंकि इनके विना अगर इनिस ये विध्यार्ति को ना मिलें तो क्या विध्यार्ति अपना जिस सिक्षा लेंगे क्योंकि पहले उनकों उनके जीवों को पारजन का भी साधर बनाना है तो इसी लिए इस सिक्षा के लिए कहा जाता है कि सिक्षा हमारा जो है ऐसा होना चाहि जिससे विध्यारती एक सभ्य बनने के साथ साथ वो अपना उस सिक्षक और जीवों को पार्जन में भी अपना उप्योग ले सके तो आज सा जो हमारा टॉपिक था पाठ्टेचरिया और पाठ्टेक्रम के अनुसार सिक्षन में क्या विशेश्थाइब होनी चाहिए इन बनन किया है धन्यवाद